आप सभी का AK Designsolutiom में स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लेके आए हैं अपना जो प्रैक्टिस सेट चला हुआ है 170 का क्वेश्चन का। तो आज हम इक्यावन से 100 तक के क्वेश्चन पिछली वीडियो में कर लिए थे, तो आज हम 100 से 70 के जो क्वेश्चन है तो वो इसमें कर, करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक देखते रहें, आर्ट से रिलेटेड बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे पेपर को क्या कहते हैं जो अधिक मोटा, सफ़ेद एवं मुलायम हो? तो इसका जो राइट आंसर है बी हो जाएगा, आर्ट कार्ड पेपर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, रूपांकन के कितने भेद होते हैं? 102 का हो जाएगा हमारा सी, रूपांकन के 3 भेद होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 103, which is pigment किसे कहते हैं? तो दोस्तों पिगमेंट जो बोलते हैं वो काला और सफ़ेद रंग को पिगमेंट बोलते हैं। तो राइट आंसर ए हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104, एक चरखी में सातों रंगों को लगाकर घुमाएं तो सातों रंग मिलकर सफ़ेद दिखाई देंगे, यह आविष्कार किसने किया था? तो यह आविष्कार किया था न्यूटन ने। न्यूटन ने यह आविष्कार किया था। राइट आंसर डी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 105, इसमें उष्ण रंग कौन सा है? उष्ण का मतलब गर्म रंग, तो इनमें गर्म रंग कौन सा है? तो आंसर सी हो जाएगा, पीला रंग इन सब में उष्ण कलर है, वार्म कलर है। नेक्स्ट हमारा 106, क्वेश्चन नंबर 106, स्थान, रेखा, रूप, तान, रंग यह किसके महत्वपूर्ण अंग हैं? तो ये हमारे महत्वपूर्ण अंग है डिजाइन के, रूपांकन के। Option A is right answer. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 107, chiterkla में गति एवं लय पैदा करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो गति और लय करने के लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा 107 का सी, स्केल और रंगों की। तो वैसे तो इसमें थोड़ा सा डाउटफुल है ये क्वेश्चन 107 का, इसमें मुक्त हस्त रेखांकन आना चाहिए, इसमें मुक्त हस्त फ्री हैंड मार्किंग के अंदर।
तो इसका जो आंसर की के अंदर स्केल और रंगों की सहायता से हम चित्रकला में गति एवं लय पैदा कर सकते हैं। बाकी आप कमेंट करके बताइए कि 107 का राइट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 108, तालाब के स्थिर पानी में कंकड़ फेंकने से, तो आपने ये तो देखा होगा इसमें बनते हैं रिंग्स बनते हैं, कुंतल बनते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा इसका। 109, क्वेश्चन नंबर 109, किसी धागे को रंग कर कागज की सतह के अंदर दबाकर बाहर खींचने से जो नमूना बनता है वह क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है स्वतंत्र भावाकृति डिजाइन। तो राइट आंसर हो जाएगा free emotion design, option C is right answer. Next हमारा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 110, रंग योजना कितने प्रकार की होती है? तो रंग योजना हमारी दो प्रकार की होती है। और आप भी बताइए कि 110 का राइट आंसर क्या है। आंसर की के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ ये। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 111, प्रभावशाली पोस्टर डिजाइन पर दृष्टिक्रम क्या होना चाहिए? तो ये क्वेश्चन पोस्टर के निर्माण के लिए है। तो सबसे पहले पोस्टर के अंदर क्या होना चाहिए, इसका राइट आंसर ए है। सबसे पहले नारा लिखा जाता है, जो भी, फिर उसके अंदर चित्र आता है पोस्टर के अंदर, जो भी मुख्य चीज़ें दिखाई जाती है, फिर लिखित सामग्री आती है और फिर विज्ञापक जो विज्ञापन देता है वो चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए। तो राइट आंसर ए हो जाएगा 111 का। नेक्स्ट हमारा 112 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देख लेते हैं। एच की पेंसिल सख्त है, ठीक है ये। एच बी की पेंसिल मुलायम होती है, तो ये ना तो हार्ड होती है और ना मुलायम होती है, ये होना चाहिए, ये रॉन्ग है। टू बी की पेंसिल सख्त होती है, ये भी रॉन्ग है। फोर एच की पेंसिल मध्यम होती है, ये भी रॉन्ग है। तो हमारा question number, option number A जो है वो राइट हो जाएगा 112 का। नेक्स्ट 113, क्वेश्चन नंबर 113, ज्यामिति बॉक्स में सेट स्क्वायर किस काम आता है? तो ज्यामिति जो बॉक्स के अंदर जो सेट स्क्वायर है, राइट आंसर हो जाएगा ये, इनमें से कोई काम नहीं आता क्योंकि वो एंगल बनाने के लिए काम आता है और पैरेलल लाइन बनाने के लिए भी काम आता है। 113 का, 113 का डी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा अधिक कोण किसे कहते हैं? तो सभी को पता है 90 से 180 डिग्री के जो कोण बीच का कोण होता है वो अधिक कोण कहलाता है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन 115, वस्तु चित्रण में वस्तुओं से विद्यार्थियों की पहली पंक्ति की दूरी कितनी होती है?
तो ये होती है दो मीटर, क्योंकि कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पड़ी है और उसके बाहर ऐसे विद्यार्थी बैठे होते हैं। पहले रो में सेवन होते हैं, दूसरी रो में सिक्स सिक्स होते हैं और यहाँ से ये दूरी दो मीटर के लगभग होती है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट हमारा 116, एक त्रिभुज को चार भागों में बांटने के लिए सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो 116 को हो जाएगा सी। एक जो त्रिभुज है उसको चार भागों में बांटने के लिए सबसे पहले तो हमें जो बीच वाली भाग जो लाइन है, बेस है इसका, इसके दो समान भाग करने पड़ेंगे स्टार्टिंग में। उसके बाद में ये और ये इसका हाफ करना पड़ेगा, ये और ये इसका हाफ करना पड़ेगा, इसको मिलाना पड़ेगा, तो ये चार भाग हो जाएंगे। तो सबसे पहले समद्विभाजक करना पड़ेगा, तीनों भुजाओं का समद्विभाजन करना चाहिए। 116 का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन 117, यदि हमें किसी वर्ग का कर्ण दिया है तो उससे वर्ग तैयार करने के लिए हमें सर्वप्रथम क्या क्रिया करनी होगी? तो हमें कोई कर्ण दिया हुआ है, ये कर्ण हो गया कोई, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, कर्ण के दोनों बिंदुओं पर 90 डिग्री कोण बनाने होंगे, ये भी संभव नहीं है। कर्ण के दोनों बिंदुओं पर 60 डिग्री की ये बिल्कुल ही नहीं है। दोनों बिंदुओं पर समांतर रेखाएं खींचनी होगी, ये भी नहीं है। कर्ण का समद्विभाजन करना होगा, तो हाँ ये राइट आंसर लगता है, क्योंकि कर्ण का समद्विभाजन ये कर दिया हमने यहाँ पे, और यहाँ से अगर हम गोला लेंगे एक, तो जहाँ यहाँ से जो आगे बढ़ेंगे दोनों तरफ, इनको अगर मिलाएंगे तो एक वर्ग का निर्माण हो जाएगा। तो राइट आंसर डी हो जाएगा 117 का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 118, सकेंद्र वृत्त में हमेशा, सकेंद्र वृत्त कौन से होते हैं? ये वृत्त है, इसका सेंटर ये है, इसी सेंटर से हमने दूसरा लगा लिया, इसी सेंटर से हमने तीसरा लगा लिया, जो भी है ये आपस में एक सेंटर से कितने भी वृत्त बना सकते हैं, सर्कल बना सकते हैं। तो इसके अंदर देख लेते हैं क्या होता है कि एक की अपेक्षा दूसरा वृत्त छोटा होता है, ठीक बात है, इनमें एक जो वृत्त होता है बड़ा है, दूसरा छोटा होता है, कौन सी साइड ले लो आप, और एक दूसरे को काटते हैं, ये बिल्कुल रॉन्ग है। किसी एक स्थान पर परिधि को स्पर्श करते हैं, बिल्कुल रॉन्ग है। उपरोक्त सभी नहीं, तो राइट आंसर ए हो जाएगा, एक की अपेक्षा दूसरा वृत्त छोटा होता है, 118 का राइट आंसर ए हो गया। नेक्स्ट हमारा 119, जिस वस्तु की लंबाई चौड़ाई मोटाई होती है उसे कहते हैं, इसका राइट आंसर सी, उसे राइट आंसर सी हो जाएगा, उसे पिंड कहते हैं, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई होती है। वैसे घन के अंदर भी, क्यूब के अंदर भी ऐसा ही होता है, लंबाई चौड़ाई, मगर क्यूब के अंदर सारी चीज़ें एक जैसी होती हैं। घन जो होता है उसकी सारी भुजाएं एक जैसी होती है। घनाभ के अंदर हम अगर यहाँ पे घनाभ अगर आता तो राइट आंसर वो होता, मगर पिंड इसने बोल दिया तो इसमें सारे कुछ आगे। नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया तो 120, वह पिंड जो चार समत्रिभुजों से घिरा हो उसे क्या कहते हैं? तो 120 का हो जाएगा सी, चतुष्फलक कहते हैं उसे। नेक्स्ट उसका राइट आंसर हो जाएगा सी, चतुष्फलक टेट्राहेड्रॉन हेड्रोन। नेक्स्ट 121, मध्य पाषाण युग के लोग प्रयोग करते थे, तो 121 का राइट आंसर हो जाएगा डी, लघु पत्थर और औजार, स्मॉल स्टोन टूल्स। 122 का क्वेश्चन नंबर 122, संगम काल के मुख्य देवता थे, तो 122 का हो जाएगा बी, संगम काल के जो मुख्य देवता हैं मुर्गन थे वहाँ के मुख्य देवता। नेक्स्ट 123, महावीर के सच्चे अनुयायी जाने जाते थे, तो 123 का हो जाएगा ए, दिगंबर जो है महावीर के सच्चे अनुयायी माने जाते हैं। नेक्स्ट हमारा 124, चोल साम्राज्य किसने स्थापित किया? तो 124 का हो जाएगा ए, विजयालय ने चोल साम्राज्य का स्थापना किया, विजयालय ने। नेक्स्ट हमारा 125, महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, 17 बार आक्रमण किया। 125 का हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 126, पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा की लड़ाई में हुमायूं को किसने हराया? 126 का हो जाएगा ए, शेरशाह सूरी ने हुमायूं को चौसा की लड़ाई में पंद्रह सौ उनतालीस में हराया था। क्वेश्चन नंबर 127, फूट डालो और राज करो की रणनीति किसने अपनाई थी? तो 127 का हो जाएगा बी, लॉर्ड मिंटो ने यह नीति अपनाई थी। नेक्स्ट हमारा 128, रेमसे मैकडोनाल्ड मैकडोनाल्ड द्वारा सांप्रदायिक पंचाट किस वर्ष में घोषित किया गया? तो रेमसे मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट किस वर्ष में घोषित किया गया? 128 का हो जाएगा सी, 1932 में, 1932 में घोषित किया गया ये। और नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा 129, भारत का संविधान अपनाया गया था, तो 129 का हो गया ए, संविधान सभा द्वारा। इसका राइट आंसर हो जाएगा संविधान सभा द्वारा भारत का संविधान अपनाया गया। नेक्स्ट 130 क्वेश्चन नंबर 130, निम्न में से किसने भारत का राष्ट्रपति बनने से पूर्व भारत रत्न अवार्ड प्राप्त किया? 130 का हो जाएगा जी आपका ए, डॉक्टर जाकिर हुसैन, जिन्होंने राष्ट्रपति बनने से पहले ही भारत रत्न अवार्ड प्राप्त किया। नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन 131, भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए विहित अधिकतम आयु कितनी है? 131 का हो जाएगा डी, कोई सीमा नहीं है। नेक्स्ट है 132, राज्य विधानसभा के दो सत्रों के बीच अधिकतम अनुमेय अवधि है। जो राज्य, राज्य विधानसभा के दो सत्रों के बीच अधिकतम अनुमेय अवधि है 132 का बी, 6 माह। नेक्स्ट हमारा 133, धन विधेयक किसकी पूर्व सहमति से राज्य विधान मंडल में प्रस्तुत किया जा सकता है? धन विधेयक जो किसकी पूर्व सहमति से राज्य विधानमंडल में प्रस्तुत किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, राज्यपाल। नेक्स्ट हमारा 134, पंचायत से संबंधित संविधान की 11वीं अनुसूची में शामिल है। 134 का हो जाएगा डी, 29 विषय। नेक्स्ट हमारा 135, प्रायद्वीपीय भारत में सबसे ऊंची चोटी है। प्रायद्वीपीय भारत में सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी। राइट आंसर सी हो जाएगा, अनाईमुड़ी जो है प्रायद्वीपीय भारत में सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 136, कच्छ के रण में गिरने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? तो 136 का हो जाएगा ए, लूणी जो नदी है वो कच्छ के रण में गिरने वाली एकमात्र नदी है। नेक्स्ट हमारा 137, भारत में प्रति चक्रवात आते हैं। तो भारत में प्रति चक्रवात कब आते हैं? 137 का हो जाएगा ए, शीत में, शीतकालीन सर्द जो ऋतु होती है उस टाइम भारत में प्रति चक्रवात आते हैं। नेक्स्ट हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर 138, काली मिट्टी अधिकांशतः विकसित होती है। 138 ये क्वेश्चन हमारे जीके के हैं तो फिर भी हम कर लेते हैं। 138 का आ गया बी, अर्धशुष्क परिस्थितियों के अधीन जो है काली मिट्टी अधिकांश विकसित होती है। नेक्स्ट हमारा 139, माता टिल्ला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थापित है? माता टिल्ला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थापित है? 139 का हो जाएगा बी, बेतवा नदी पर। किस नदी पे? बेतवा नदी पे। नेक्स्ट हमारा 140, निम्न में से कौन सी भारत में सबसे उत्तम जहाज निर्माण लकड़ी है? तो 140 का हो जाएगा 20, जो सागौन की लकड़ी है वो जहाज निर्माण के लिए सबसे बेस्ट वुड है। नेक्स्ट हमारा 141 का, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य है। तो भारत में सबसे ज़्यादा गेहूं जो उत्पादन होती है वो होती है उत्तर प्रदेश के अंदर, यूपी के अंदर। नेक्स्ट हमारा 142, भारत में सर्वप्रथम संश्लेषित, संश्लेषित रबड़ फैक्ट्री कहाँ प्रारंभ की गई थी? संश्लेषित मतलब सिंथेटिक रबड़ फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी भारत में सबसे पहले? तो ये की गई थी बरेली के अंदर। राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 143, निम्न में से कौन सा भारत में सबसे गहरा भूबंद और संरक्षित बंदरगाह है? तो 143 का हो जाएगा सी, विशाखापट्टनम है सबसे गहरी भूबंद और संरक्षित बंदरगाह है, प्रोटेक्टेड पोर्ट है ये। नेक्स्ट हमारा 144, निम्न में से कौन सा खनिज अधात्विक खनिजों की श्रेणी में शामिल नहीं है? अधात्विक मतलब नॉन मेटेलिक मटेरियल के अंदर शामिल नहीं है। तो 144 का हो जाएगा ए, ये सीसा है वो अधात्विक श्रेणी के अंदर है। नेक्स्ट हमारा 145, साक्षरता दर उच्चतम है। तो ये जो दिखा रखे हैं इनमें साक्षरता जो दर है सबसे ज़्यादा किसमें है? 145 का हो जाएगा सी, केरल। नेक्स्ट 146, मंगोलॉइड जाति वंश का मूल स्वदेश था। जो मंगोलिया जाति है वंश का मूल स्वदेश था। 146 का हो जाएगा ए, चीन। 146 का। नेक्स्ट 147, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। पृथ्वी का जो प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा। नेक्स्ट 148, ध्वनि की तीव्रता मापने वाला उपकरण कहलाता है। जो ध्वनि मापी जाती है वो मापी जाती है सोनोमीटर से। ध्वनि किससे मापी जाती है? सोनोमीटर से। नेक्स्ट 149 क्वेश्चन नंबर, अवतल लेंस यह भी कहलाता है। अवतल लेंस का दूसरा नाम क्या है? 149 का बी, अपसारी लेंस। और अभिसारी लेंस होता है अवतल का, अ, उत्तल का। अभिसारी तो होता है उत्तल का और अपसारी है अवतल का। नेक्स्ट 150, डेटोल इस रूप में कार्य करता है। जो डेटोल होती है घरों में या डॉक्टर लोग यूज करते हैं डेटोल, वो क्या होता है? वो होता है एंटीसेप्टिक होता है, पूति प्रतिरोधी होता है वो एंटीसेप्टिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ इक्यावन, कार्बन का शुद्धतम रूप है। जो का, कार्बन जो है कार्बन का सबसे शुद्धतम रूप है इनमें से एक सौ इक्यावन का हो जाएगा ए, डायमंड जो है सबसे शुद्धतम रूप है कार्बन का। नेक्स्ट एक सौ बावन, दर जिस पर बैंक आरबीआई को उधार देती है कहलाती है। दर जिस पर बैंक आरबीआई को उधार देती है, तो एक सौ बावन का हो जाएगा सी, रिवर्स रेपो दर, रिवर्स रेपो दर। नेक्स्ट एक सौ तिरपन, आम आदमी बीमा योजना किसके द्वारा ग्रामीण भूमिहीन परिवारों के लिए प्रारंभ की गई एक बीमा स्कीम है? तो एक सौ तिरपन का हो जाएगा ए, ये एल आई सी ने आम आदमी बीमा योजना स्टार्ट की थी भूमिहीन परिवारों के लिए। नेक्स्ट एक सौ चौवन, निर्मल ग्राम पुरस्कार किससे संबंधित है? तो जिन निर्मल जो ग्राम है पुरस्कार है वो स्वच्छता के लिए है, सैनिटेशन के लिए है, स्वच्छता के लिए है। गांव के अंदर ये अभियान चलाया गया था, निर्मल स्वच्छता अभियान या निर्मल गांव योजना, जिसके अंदर गांव के अंदर जो सरपंच वगैरह होते हैं उनको एक हरियाणा सरकार ने या राज्य सरकार ने अपनी तरफ से एक स्टार दिए हुए थे, सिक्स स्टार सेवन स्टार। तो उस श्रेणी में गांव के अंदर जितनी स्वच्छता होगी उसके हिसाब से उसको स्टार दिए जाते थे। अलग अलग राज्यों में अलग अलग स्कीमें हैं। निर्मल ग्राम पुरस्कार है वो स्वच्छता के लिए है। नेक्स्ट हमारा, किसी निश्चित कूट में B U I L D E R को J V C K S F के रूप में लिखा जाता है, उसी कूट में S E A L I N G को कैसे लिखा जाएगा? तो ये बिल्कुल आसान से क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ आपको, आप निकाल के देख लीजिए। इसका ए हो जाएगा राइट आंसर। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा एक सौ छप्पन, ये मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं यहाँ से। संख्या पाँच तीन एक चार छः आठ सात में संख्या के अंदर अंकों को आरोही क्रम में पुनर्व्यवस्थित करने के पश्चात कितने अंकों की स्थिति अपवर्तित हो रहेगी? तो आरोही क्रम में अगर हम लिखते हैं इनको, जो ये जो रेखा है वो जो संख्या है, अगर इस संख्या को हम आरोही क्रम में लिखते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ छप्पन का बी दो।
दो जो संख्या है वो आपस में परिवर्तन रहेगी। नेक्स्ट है हमारा एक सौ सत्तावन का एडोप्ट ए हेरिटेज योजना के परियोजना के अंतर्गत हाल ही में किस कॉरपोरेट हाउस ने ऐतिहासिक स्थल लाल किला के रखरखाव के लिए एमओयू साइन किया है? तो एमओयू साइन किया है कौन सी जो संस्था है? एक सौ सत्तावन का सी हो जाएगा, एक सौ सत्तावन का सी डालमिया भारत लिमिटेड ने इसका एमओयू मतलब इसका साइन किया है कि भी हम लाल किले के रख रखाव के लिए ऐतिहासिक स्थल है उसको साइन किया है डालमिया भारत लिमिटेड ने। नेक्स्ट एक सौ अट्ठावन, सिरुई लिली फेस्टिवल 2018 किस राज्य में मनाया गया था? तो एक सौ अट्ठावन का हो जाएगा ये डी, मणिपुर में मनाया गया था ये सिरुई लिली फेस्टिवल। नेक्स्ट एक सौ उनसठ, भारत सरकार हाल ही में जैव तकनीक पर किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के साथ विधिक समझौते में शामिल हुई है? जो है जैव टेक्निक के अंदर अंतर्राष्ट्रीय संगठन के साथ विधिक समझौते में शामिल हुई है। एक सौ उनसठ, एक सौ उनसठ का हो जाएगा विश्व बैंक। विश्व बैंक के जो इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उन्होंने भारत सरकार शामिल हुआ है विश्व बैंक के अंदर। नेक्स्ट हमारा 160, भारत के सबसे लंबी अवधि के लिए सेवा करने वाले भारत के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट मान सकता हूँ इस क्वेश्चन को। इस ये है पवन चामलिंग जो मुख्यमंत्री हैं, बहुत लंबी अवधि के ए, सेवा काल रहा है इनका। कमेंट करके बताइए कि इनका जो कार्यकाल है कितने वर्षों का रहा है। Question 161, great Himalayan national park Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो 161 का हो जाएगा डी, कुल्लू के अंदर ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है। नेक्स्ट एक सौ बासठ, क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ, हिमाचल प्रदेश किस वर्ष में केंद्र शासित प्रदेश बना? तो एक सौ बासठ का हो जाएगा सी, 1956 के अंदर ये केंद्र शासित प्रदेश बना। नेक्स्ट एक सौ तिरसठ, प्रसिद्ध हरि राय मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो हरि राय मंदिर जो है एक सौ तिरसठ का चंबा, एक इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, चंबा के अंदर हरि राय मंदिर है। नेक्स्ट एक सौ चौंसठ, शिशु मेला किन के द्वारा मनाया जाता है? शिशु जो मेला है किन के द्वारा मनाया जाता है? ये मनाया जाता है बौद्ध के द्वारा। शिशु जो मेला है बौद्ध धर्म से संबंधित है।
नेक्स्ट हमारा एक सौ पैंसठ पैंसठ, in the dark he knocked the wall. तो इनमें से एक आपको सुटेबल चूज करके आंसर और यहाँ पे फिल इन the blanks में फिल करना है। तो एक सौ पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा D, in the dark he knocked against the wall. Next एक सौ छियासठ क्वेश्चन नंबर है one sixty six, antonym of the word livid is, livid जो है इसका एंटोनियम बताना है आपको, इसका विपरीतार्थक बताना है। एक सौ छियासठ का इसका हो जाएगा एम्यूजिंग, बी राइट आंसर हो जाएगा B. Next one sixty seven, meaning of the idioms to grease the palm is, one sixty seven का हो जाएगा A to bribe. Next one sixty eight, Hindi के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए। जिसका दूसरा उपाय न हो के लिए एक शब्द है, जिसका दूसरा उपाय न हो, तो एक सौ अड़सठ का हो जाएगा बी अन अनुपाय, अन अनुपाय जो है, अनुपाय जो है इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। प्रतिदिन में समास है, एक सौ उनहत्तर क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर, प्रतिदिन में समास है, वन सिक्सटी नाइन का हो जाएगा सी, अव्ययी भाव समास है इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तर, इनमें विशेषण कौन सा है? तो इसके अंदर विशेषण बताना है कौन सा है। दैनिक, देव, दान और देवी, तो एक सौ सत्तर का हो जाएगा ए, जो दिन की जो क्रिया बता, बता रहा है वो दैनिक, तो राइट आंसर ए इसका। तो दोस्तों आज हमारे वन सेवेंटी जो क्वेश्चन थे कंप्लीट हो गए हैं। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगेगी। कृपया लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए, और भी हम आर्ट से रिलेटेड वीडियो लेके आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।